हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? मैं उम्मीद करता हूँ आप अच्छे होंगे और आपका पढ़ाई अच्छा चल रहा होगा। लेकिन आज जो अपना लोग का काम है कि ट्वीट करना है ग्यारह बजे से, जो BSSC एग्ज़ाम के कैंसिल को लेकर के, तो आप में से बहुत सारे लोग हैं जो ट्वीट नहीं करते हैं क्योंकि बहुत सारे लोग को ट्विटर नहीं चलाने आता है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्ले स्टोर से जा कर के इंस्टॉल कर लीजिए और इंस्टॉल करने के बाद आपका नाम वहाँ पे भर दीजिएगा, अपना मेल आईडी मांगेगा, जो भी मांगेगा उसको भर करके नेक्स्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आप इस पे ट्विटर पे क्लिक कीजिएगा। एक बार जब आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आपको राइट साइड में नीचे जो है क्या आपको प्लस का साइन मिलेगा। इस प्लस के साइन पे एक बार क्लिक करना है। उसके बाद फिर से आपको नीचे में ही राइट साइड में आपको ट्वीट के सामने एक प्लस का साइन मिलेगा, फिर इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे आ जाएगा स्पेस लिखने के लिए। तो आपको कैसे लिखना है, जो आपका कैंसल है वो पूरे स्मॉल लेटर में, तो सबसे पहले आपको क्या तो हैशटैग लगाना है। उसके बाद स्मॉल लेटर में कैंसल लिखना है, जैसे कि C A N C E L cancel लिखना है। उसके बाद आपको अंडर स्कोर लगाना है। उसके बाद आपको BSSC जो है आपको कैपिटल में लिखना है। फिर से आपको अंडर स्कोर देना है। उसके बाद जो है आपका सी जी और एल ये भी कैपिटल में। उसके बाद इसके साथ ही साथ थ्री लगा देना है, ठीक है। अब देखिएगा तो नीचे आ भी जाएगा, ठीक है। जैसे कि अभी देख रहे हैं, जैसे हम वीडियो बना रहे हैं तो 470 ट्वीट हो चुका है, ठीक है। तो आप इसको ही सिलेक्ट कर लीजिएगा, लेकिन सिलेक्ट करते समय एक चीज़ को ध्यान देखिए दीजिएगा कि सिर्फ और सिर्फ BSSC और CGL3 है यही कैपिटल में है, बाकी सभी लेटर स्मॉल में है। तो इसको आप यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आप नीचे आ जाइएगा, एट द रेट लगाइएगा और सबसे पहले आप नीतीश कुमार को यहाँ जब ये लिखिएगा, आप एन आई नीतीश कुमार जब ये लिखिएगा तो यहाँ पे आपका आ जाएगा, इनको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद फिर से आपको एट द रेट लगा करके और तेजस्वी यादव जी को सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप में नहीं आता है तो आप यहाँ पे लिखिएगा जब तो आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद आप एट द रेट लगा करके और किसको सिलेक्ट कर सकते हैं, तो मतलब पीएमओ को, ठीक है। यहाँ पे लिखिए P M O, P M O लिखिएगा तो आपको आ जाएगा मोदी जी वाला ये अकाउंट इंडिया, जो पीएमओ इंडिया है, ये आप सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद क्या है कि एट द रेट आप इनको भी आ, सुशील कुमार मोदी जी को भी आप आ, मतलब सेलेक्ट कर सकते हैं। तो एट द रेट जो यहाँ पे लगाए ना, तो इसके साथ आप यहाँ पे लिखिए सुशील, सुशील कुमार मोदी यहाँ पे आ जाएगा, इनको भी आप टैग करिए, ठीक है। और नीचे आप चाहते हैं कोई फ़ोटो लगाना या मतलब कोई भी आपके पास जो पोस्टर है वो लगाना, तो आप इस पर यहाँ पे क्लिक कीजिए, ठीक है। और यहाँ पे आपके पास जो कोई भी फ़ोटो होगा तो वो आ जाएगा। तो जैसे कि मेरे पास जो फ़ोटो है ये कल का है, जो मैंने यूट्यूब पे भी डाला था, ये जो दिलीप जी का है, दिलीप जी जो सर ये मतलब ऐलान किए थे तो वही वाला है। तो ये सब लगाने के बाद अगर और भी आप किसी को टैग करना चाहते हैं तो टैग कर दीजिएगा। और उसके बाद आप कुछ लिखना चाहते हैं अपनी बातें तो वो भी लिख सकते हैं। लेकिन ये जो है hashtag cancel B S S C C G L three, इस लेटर पे आपको खास ध्यान रखना है, ठीक है।
ये सब करने के बाद आप यहाँ पे ऊपर में राइट साइड में देखिएगा कि ट्वीट करने के लिए जो ऑप्शन है, इस पर आप एक बार क्लिक कीजिएगा, ये आपका ट्वीट हो गया, ये चला गया, ठीक है। तो इस तरीके से आपको करना है। तो अगर आपको मान लीजिए कि अगर ट्वीट करने में कोई दिक्कत होता है तो आप डायरेक्टली कोई दूसरा भी ट्वीट किया उसको आप डायरेक्ट रीट्वीट भी कर सकते हैं। जैसे कि अभी देखिए, ये रीट्वीट करने के लिए इसको अप्लाई कर सकते हैं और रीट्वीट पे आप क्लिक कीजिएगा, यहाँ पे रीट्वीट आएगा, इससे आप रीट्वीट अगर करते हैं, ठीक है, तो यही चीज़ आपका रीट्वीट भी हो जाएगा। तो जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके आप ट्वीट कीजिए, ठीक है, क्योंकि यही एक माध्यम है जिसके माध्यम से आप सरकार को बता सकते हैं कि कहाँ गलत हुआ है, ताकि इसको संज्ञान में लिया जाएगा और ये एग्ज़ाम कैंसिल हो जाएगा और फिर से दोबारा एग्ज़ाम होगा जिसमें कोई भी धांधली सेटिंग ये सब ना हो, तभी तो अच्छे उम्मीदवार का चुनाव हो सकेगा। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप ऐसा काम ज़रूर करेंगे, ठीक है। तो thanks for watching, okay bye, जय हिंद दोस्तों।